radhe krishna dosto, आज मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ अलीगढ़ की मशहूर कचौड़ी, जो कि सुबह का मुख्य नाश्ता है अलीगढ़ का। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कटोरी गेहूँ का आटा और एक कटोरी ही मैदा ले ली है मैंने। उसके बाद मैंने इसमें डाला है नमक, जो कि स्वाद के अनुसार डालेंगे। नमक डाल दिया है और इसके बाद मैं इस आटे में डालूँगी अजवाइन, जो कि हाथों हथेली पे थोड़ा सा, हमेशा ही अजवाइन को थोड़ा सा कस के इस तरीके से ही डालना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे डाल दी है अजवाइन। अजवाइन भी मैंने आधी चम्मच ली थी और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी ऑयल, मोयन डाल दिया है इसको, मोयन इससे काफ़ी क्रिस्पी बनती है ये। उसके बाद अब हम इसको आटे को अच्छी तरीके से मिला के ये सब चीज़ों को गूंथ लेंगे। ये आटा बहुत ही टाइट लगाते हैं, इसका आटा ढीला नहीं लगाते हैं, काफ़ी टाइट आटा मारते हैं। थोड़ा ही पानी बार बार यूज़ करके आटा मारना है। आटा मारते समय ध्यान रखिए पानी ज़्यादा ना हो जाए। ये देखिए अब आटा बिल्कुल परफेक्ट मर गया है और इसी तरह का आटा लगाते हैं इसमें, एकदम टाइट आटा मारा है। अब इस आटे को थोड़ी देर के लिए मैंने उठा के रख दिया। यहाँ पे मैं बना लूँगी छिलके वाले आलू की सब्ज़ी। इस कचौड़ियों के संग छिलके वाले आलू की सब्ज़ी ही चलती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं तीन आलू और इनको मैं अच्छी तरह धो लिया है और उसके बाद मैं इनको छिलके समेत ही काट लूँगी। आपको अलीगढ़ में हर जगह ये कचौड़ियाँ सुबह के नाश्ते में देखने को मिलेंगी। यहाँ का मुख्य स्ट्रीट फूड है सुबह सुबह का। तो देखिए कितने और टेस्टी भी काफ़ी लगती हैं, अलग तरीके से मिलती हैं इस तरह की कचौड़ियाँ। मतलब अलीगढ़ की कचौड़ियाँ पूरे सब जगह मशहूर हैं। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को काट लिया है और उसके बाद देखिए इस तरह से आलू काट लेने हैं और पानी में रखे हैं। इसके बाद मैं सब्ज़ी बना लूँगी। इसकी सब्ज़ी भी स्पेशल बनती है, अलग तरीके से बनती है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। इसमें मैंने ले लिया है ऑयल। इसकी सब्ज़ी बनाने के लिए आप लोहे की कढ़ाई यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लोहे की कढ़ाई में बेस्ट बनती है। इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया हींग और जीरा। हींग जीरा डाल, हींग जीरे के बाद मैंने डाल दिया इसमें हरी मिर्च, दो कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है। और मैंने एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया था, उसको भी कस के डाल दिया है मैंने। इन दो, इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से थोड़ी देर के लिए पका लेंगे और फिर इसमें हम मसाले ऐड करेंगे।
मसालों में मैंने डाला है इसमें सबसे पहले मैंने इसमें डाली आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और उसके बाद मैंने आधा ही चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। उसके बाद एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच सब्ज़ी मसाला डाल दिया है और उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे जो कि स्वाद के अनुसार होगा। इसके बाद जो जितने भी आलू काटे हैं हमने, उन सबको हम इसमें डाल देंगे मसालों में और अच्छी तरीके से मिक्स करके और फिर उसके बाद हम इसको ढक के रख देंगे। इसमें हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा चेक करके देखा था कि हमारे आलू पक गए हैं कि नहीं, पर अभी हमारे आलू कम्प्लीटली पके नहीं हैं हल्के हल्के से कच्चे हैं। तो इसलिए अभी हम सब्ज़ी को थोड़ी देर के लिए और पकाने के लिए रखेंगे। बीच बीच में चेक करते रहेंगे आलू पक गए हैं कि नहीं। चमचे से या जो भी से आप चला रहे हैं उससे हल्का सा साइड से आलूओं को काट के देखिए, अगर वो हल्के से पुश हो रहे हैं, दब रहे हैं तो आपके आलू पक गए हैं। यहाँ मसाला तो काफ़ी अच्छी तरीके से पक गया है, पानी पक गया है। देखिए यहाँ पे सब्ज़ी आलू भी पक गए थे थोड़ी देर बाद तो फिर उसके बाद इसको इस तरीके से मैशर से मैश कर देंगे सारे आलूओं को आलूओं को साजा नहीं छोड़ेंगे। सभी आलूओं को अच्छी तरह से मैश कर देंगे और पूरा जो पानी है उसको पूरा जला लेंगे और सब्ज़ी एकदम सूखी बनती है और इस स्टेज पे हमने अमचूर पाउडर डाल दिया है खट्टेपन के लिए और यहाँ पे अच्छे तरीके से दबा दबा के सारे आलू मिक्स कर लिए हैं और अब बिल्कुल हलवाई स्टाइल में ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है, तैयार हो चुकी है। इसको थोड़ा सा और पकाएँगे। इसका पानी बिल्कुल, ये सब्ज़ी बिल्कुल सूखी बनती है, इसमें रायता डाल के खाया जाता है। यहाँ की ये जो स्पेशल कचौड़ी है, खाई भी स्पेशल तरीके से ही जाती है। सब्ज़ी बिल्कुल बन चुकी है, तैयार हो चुकी है। अब इसको, इसका पानी सूख चुका है और अब हम इस पर डाल देंगे, थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे और उसके साथ भी इसको एक या दो सेकंड के लिए, ज़्यादा नहीं, बस एक दो सेकंड के पका के और हमारी सब्ज़ी यहाँ पे तैयार हो गई है। कचौड़ी के लिए कचौड़ी की सब्ज़ी एकदम स्पेशल सब्ज़ी होती है, अलग ही तरीके से बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है कचौड़ियों के संग। तो यहाँ पे सब्ज़ी तो रेडी हो गई है अब हमारी।
और अब हम यहाँ पे अपनी पूड़ियों की तैयारी कर लेंगे। आटा हमारा अच्छा हो गया था थोड़ी देर के लिए रखने के बाद, और उसके बाद मैंने इसकी लोइयाँ तोड़ ली हैं। लोइयों को गोल गोल नहीं बनाना है, जैसे लोइयाँ तोड़ के वैसे ही पका लेना। साइड से ये जो इसके किनारे कटे फिटे रहते हैं, इसी तरह की कचौड़ी बनती हैं, डायरेक्ट बनती हैं, गोल गोल लोई नहीं बनाते हैं। इस तरह से मैंने सारी पूड़ियाँ बेली हैं, इसी तरीके से बेलनी है। और यहाँ पे हमारी सारी पूड़ियाँ बिल गई हैं और उसके बाद ऑयल गर्म हो चुका है। तो इस इन पूड़ियों को मैं सबसे पहले थोड़ा तेज़ आंच पे इसी तरीके से दोनों साइड से बस हल्का हल्का पका के उतार लूँगी। इनको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसी तरीके से वाइट वाइट दिखेंगी। इसी तरीके से हम सारी पूड़ियों को उतार लेंगे अपनी। तरीके डालेंगे और उतार लेंगे बस, क्योंकि ये पूड़ियाँ जो होती हैं ना, दो बार में पकाई जाती हैं, एक बार में नहीं पकती हैं, ये दो बार में पकाई जाती हैं, काफ़ी टाइट होती हैं, तो ये इसलिए हम दो बार में पकाएंगे इनको। और यहाँ पे मैंने सारी पूड़ियाँ इसी तरीके से पका पका के एक दूसरे के ऊपर रख दी हैं और उसके बाद इनको अच्छी तरीके से हम दबा देंगे। और दबाने, इस तरीके से दबाने के बाद ना हम इसको अब बेलेंगे। ये एक पूड़ी लेंगे और इसको अच्छी तरीके से बेलन से दो बेलन मार के अच्छे तरीके से सारी पूड़ियों को बेल लेंगे। इसी तरीके से हमने जितनी भी पूड़ियाँ बनाई हैं उनको हमें बेलना है। और अब बेलने के बाद हमें बहुत ही धीमी आंच पर तेल गरम करके फिर धीमी आंच पे ही इनको पकाना है। हम इनको दोबारा पकाएंगे। और अब हमें काफ़ी धीमी आंच रखनी है और धीरे धीरे पकाना है ताकि बहुत ही टाइट हो जाती हैं, कुरकुरी बनती हैं बहुत ज़्यादा। तो इसी तरीके से हम इसको धीरे धीमी आंच पे इन पूड़ियों को अब दोबारा से पका लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारी ये पूड़ी एकदम रेड हो गई है और बिल्कुल कुरकुरी हो गई है। तो अब हम इन इसको उतार लेंगे। एकदम ही धीमी आंच पे काफ़ी देर तक, एक काफ़ी देर में बनती है एक पूड़ी। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ऊपर का भी देखिए कवर कितना अच्छे तरह पक गया है, रेड हो गई है। तो अब इस स्टेज पे हम उतार लेंगे। इसी तरीके से हम सारी बना लेंगे। यहाँ पे हम तैयार कर लेते हैं रायता। रायता इसमें मस्ट है, सब्जी में डाल के खाया जाता है, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे खट्टा दही लिया है मैंने। दही ताज़ा दही नहीं लेते, इसमें खट्टा दही लेते हैं। और उसमें मैंने डाला है काला नमक और उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाला है और उसके बाद इसमें मैंने थोड़ा वाइट नमक भी डाला है।
और इसमें मैं छौंक लगा दूँगी। अब यहाँ पे मैंने लगाया है हींग और जीरे का छौंक लगता है इस रायते में। अच्छी तरीके से हींग जीरे का छौंक लगता है, एकदम बढ़िया खुशबू आती है। तो यहाँ पे मैं लगा दूँगी हींग जीरे का छौंक। और हींग जीरे का छौंक लगने के बाद अब हम इसमें थोड़ी सी अब बूंदी डाल देंगे। बूंदी का आप ऐसे भी रख सकते हैं, इसका रायता ऐसे भी मिलता है और बूंदी डाल के भी ज़्यादातर इस तरीके का मिलता है, पर घर में बूंदी है और बूंदी का रायता अच्छा भी लगता है तो मैंने इसमें थोड़ी सी बूंदी डाल दी है और बूंदी से इसका टेस्ट अच्छा हो जाता है, रायता टेस्ट लगने लगता है खाने में। अब यहाँ पे हमारा सब छिलके वाली सब्ज़ी, कचौड़ी, रायता सब तैयार है और परफेक्टली बन गया है। आप देखिए सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है और कचौड़ियाँ भी एकदम क्रिस्पी बनी है, एकदम टाइट सॉ बनी है। और ये सुबह के नाश्ते में लीजिए, अलीगढ़ का तो ये मशहूर स्ट्रीट फ़ूड है ये। सुबह के नाश्ते में आपको हर जगह कचौड़ी मिलेंगी और रायता भी तैयार है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर भी कीजिए। मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए श्री राधे।